नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से सक्सेस TECHNICAL CLASSES के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम स्टार्ट करने वाले हैं ISRO अहमदाबाद के हाल ही में लगे इलेक्ट्रीशियन ट्रेड के पेपर के बारे में। दोस्तों इसमें टोटल 90 क्वेश्चन है और ये 90 क्वेश्चन 90 मिनट में करने हैं। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है इसमें, धारा या करंट ट्रांसफार्मर का उपयोग खाली स्थान मापने हेतु किया जाता है। दोस्तों परिपथ में धारा ट्रांसफार्मर की सहायता से करंट मापा जाता है, हाई करंट मापा जाता है। बैटरी खालिस्तान के लिए समांतर क्रम में जोड़ी जाती है। बैटरियों को या सेलों को समांतर क्रम में करंट कैपेसिटी बढ़ाने के लिए जोड़ा जाता है। अगर बैटरियों को श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे तो इनकी वोल्टेज क्षमता बढ़ती है। प्रतिरोध अचूक खालिस्तान से नापा जा सकता है। इसमें रेजिस्टेंस मापने की, जो एक्यूरेट रेजिस्टेंस मापने की विधि पूछी गई है और इन चारों विधियों में सबसे एक्यूरेट विधि है ब्रिज पद्धति, ब्रिज मेथड। क्यों क्यों विद्युत की मात्रा जानने का सूत्र क्या है? क्यू का मतलब यहां पर है, यहां जो फॉर्मूला दिया गया है क्यू का मतलब यहां पे आवेश है और क्यू बराबर एक फॉर्मूला होता है I T. तो I T यानी सही आंसर है इसका धारा इंटू समय। ठोस चालक के मुकाबले लड़दार चालक का फायदा क्या है? लड़दार चालक का मतलब है एक से ज़्यादा कंडक्टर्स को एक साथ मिलाना, जैसा कि जो पारेषण और वितरण लाइन के जो चालक है वो लड़दार स्टैंड कंडक्टर्स होते हैं। इनको, इनमें फ्लेक्सिबिलिटी प्रदान करने के लिए इनको लड़दार बनाया जाता है। एक किलोवाट 250 वोल्ट के चार तापक उपलब्ध है। अधिकतम ऊष्मा के लिए इन्हें कैसे जोड़ा जा सकता है? चार हीटर अवेलेबल है, इनसे अधिकतम ऊष्मा प्राप्त करने के लिए इनको समांतर क्रम में जोड़ा जाएगा। श्रेणी क्रम में जोड़ने से ही अपनी फुल कैपेसिटी के साथ में काम नहीं कर पाएंगे। सामान्यतः धातुएं विद्युत की अच्छी चालक होती है। इनमें से कौन सा चालकता की दृष्टि से सबसे अच्छा चालक है? जो बेस्ट कंडक्टर है वो है चांदी, सिल्वर। शक्ति परिणामित्र की कार्यक्षमता किस क्रम की होती है? पावर ट्रांसफार्मर की जो क्षमता है ये 98% तक होती है, क्योंकि इसमें कोई घूमने वाला रोटेटिंग पार्ट नहीं होता है, इसलिए दक्षता काफ़ी हाई होती है। एसी एसआर चालक खालिस्तान होता है। ACSR conductor have aluminium conductor steel reinforced इसकी फुल फॉर्म है। इसमें जो सेंटर कोर है वो स्टील की बनी होती है और बाहरी आवरण एल्यूमिनियम का बना होता है। Outer conductors made of aluminium. परिपथ में लगा फ्यूज खालिस्तान से सुरक्षा प्रदान करता है। सही आंसर है इसका शॉर्ट सर्किट और ओवरलोड से। स्विच को फर्श तल से लगाया जाता है। जो स्विच है वो फर्श लेवल से 1.3 मीटर ऊपर लगाते हैं, इसमें कोई ऑप्शन है नहीं 1.3 मीटर, तो सही आंसर है इसका 1.2 मीटर। कार्यस्थल जहां बारीकी से काम किया जाता है वहां अपेक्षित प्रदीप्ति खालिस्तान क्रम की होती है। जहां बारीकी सूक्ष्मता से काम किया जाता है, फाइन वर्क किया जाता है, वहां पर 1500 ल्यूमन प्रति स्क्वायर मीटर प्रदीप्ति की आवश्यकता होती है, और जहां पे रफ काम करना हो वहां पे 150 ल्यूमन प्रति स्क्वायर मीटर में ही काम चल जाता है। आरएलसी श्रेणी परिपथ में प्रतिबाधा का फॉर्मूला। आरएलसी परिपथ का मतलब है यहाँ पे इसमें परिपथ में रेजिस्टेंस भी है, एक प्रेरक कुंडली भी है और एक कैपेसिटर भी है। इसमें Z यानी इंपीडेंस निकालने का फॉर्मूला है आर स्क्वायर प्लस ब्रैकेट में एक्सएल माइनस एक्स सी का होल स्क्वायर का अंडर रूट। एक ट्रांसफार्मर में टोटल कॉपर लॉसेस 1600 वाट है फुल लोड पर। यदि लोड को हाफ कर दिया जाए, आधा भार अर्धभारित कर दिया जाए, तो यहाँ पे जो कॉपर लॉसेज है, कॉपर लॉसेज निकालने का फॉर्मूला होता है आई स्क्वायर आर. अगर लोड को कम कर देंगे यानी करंट को आधा कर देंगे, आधा का मतलब हुआ एक बटे दो। अब आई का स्क्वायर अगर हम करते हैं, आई का स्क्वायर करते हैं तो एक बटे दो का स्क्वायर इंटू अगर 1600 करते हैं इसको, तो यहाँ पे हो जाएगा 1600 इंटू एक बटे चार। चार से इसको काटने पर सही आंसर आएगा होगा इसमें 400 वाट। निम्नलिखित में से कौन सा एलईडी अदृश्य प्रकाश छोड़ता है? सही आंसर है इंफ्रारेड एलईडी। ऊंचाई ट्रांसफार्मर वोल्टेज बढ़ाने के काम आता है। अगर प्रचालन के समय तीन कला मोटर में एक कलायन हो गया हो, इसका मतलब है कि एक थ्री फेज मोटर है, उसमें से एक फेज गायब हो गया है किसी वजह से, एक फेज फ्यूज उड़ गया हो या और भी कोई कारण हो सकता है। अगर ऐसी कंडीशन हो गई है तो मोटर कंटिन्यू रनिंग में रहेगी और थोड़ी देर बाद में मोटर जल जाएगी। हो सकता है अगर लोड बहुत ज़्यादा हो तो मोटर थोड़ी देर चलने के बाद में बंद हो जाए। Keep running depending on the load carried by it. तुल्यकालिक मोटर उपकेंद्र के अभिग्राही सिरे पर खालिस्तान के लिए लगाई जाती है। Synchronous motors are installed at receiving end of sub station to. Synchronous motor power factor सुधारने का कार्य भी करती है और सब स्टेशन पे वोल्टेज को स्टेबलाइज भी करने का काम करती है। Fusing factor is, fusing factor का रेशो पूछा है, सही आंसर है इसका minimum fusing current divided by rated current. ST सिरोपरी line के रिजू चालक खंभों पर धारण करने हेतु कौन सा विद्युत रोधी इस्तेमाल होता है? जो 11000 तक की लाइन है उसमें चालक को होल्ड करने के लिए पिन इंसुलेटर यूज किए जाते हैं। अगर 33000 से वोल्टेज ज़्यादा है तो वहां पे सस्पेंशन इंसुलेटर्स यूज किए जाते हैं।
विद्युत मशीनों में पटलित कोर का खालिस्तान गठाने हेतु इस्तेमाल किया जाता है। जो लैमिनेटेड कोर है उससे एडी करंट लॉसेज कम हो जाते हैं। आर्क वेल्डिंग के मामले में आंखों की सुरक्षा के लिए खालिस्तान का इस्तेमाल करना चाहिए। सही आंसर है इसका डार्क ग्लास स्क्रीन। 60 वाट और 40 वाट के दो लैंप है, इसमें पूछा गया है किस लैंप का प्रतिरोध ज्यादा है। 40 वाट के लैंप का प्रतिरोध 60 वाट के लैंप से ज्यादा है। एमसीसीबी की फुल फॉर्म होती है module case circuit breaker. Transformer में जो टेपिंग दी जाती है, ट्रांसफार्मर में tapping HT side high voltage side में दी जाती है क्योंकि वहां पर करंट की वैल्यू कम रहती है और वोल्टेज की वैल्यू ज्यादा रहती है। उपकरण सूचक के संचलन उत्पन्न करने वाले बल को विक्षेपी बल डिफ्लेक्टिंग टॉर्क कहते हैं। यानी जो भी पैमाना होता है उस पैमाने के अंदर स्केल के अंदर जो संकेतक होता है, अगर वो संकेतक जीरो लेवल पे पड़ा हुआ है तो इसको स्टार्टिंग के अंदर जो फोर्स इसको पैमाने पे गतिमान करेगा उस फोर्स का नाम है डिफ्लेक्टिंग फोर्स। वोल्टमीटर में खालिस्तान होना चाहिए, एक वोल्टमीटर में उसका इंटरनल रेजिस्टेंस हाई होना चाहिए। शक्ति परिणामित्र में प्रयुक्त तेल खालिस्तान के लिए होता है। ट्रांसफार्मर के अंदर जो तेल यूज किया जाता है वो तेल ट्रांसफार्मर के शीतलन और इंसुलेशन के लिए प्रदान किया जाता है। इंसुलेशन इसमें है नहीं तो सही आंसर है शीतलन के लिए। ईएलसीबी का विशेष उपयोग खालिस्तान आपूर्ति के लिए का, आपूर्ति काटने में होता है। सही आंसर है ग्राउंड फॉल्ट की स्थिति में ईएलसीबी सर्किट की सप्लाई को काट देता है। तीन कला चार तार सेवाओं के लिए जो सबसे बेहतरीन ट्रांसफार्मर है वो है डेल्टा स्टार ट्रांसफार्मर। ग्राउंड प्रतिरोध को ऐसे रचा जाता है कि ग्राउंड रेजिस्टेंस का जो वैल्यू है वो कम से कम होना चाहिए, जहां तक पॉसिबल हो कम से कम होना चाहिए। 0.5 ओम हो सकता है, 1 ओम हो सकता है, मैक्सिमम 2 ओम हो सकता है। अगर ज्यादा हो जाए तो उसको घटाना है। प्रतिरोध में धारा, बहती धारा की मात्रा खालिस्तान पर अवलंबित होती है। परिपथ में जो धारा की मात्रा है वो अप्लाइड वोल्टेज और ohmic value of the resistance पर निर्भर करती है। यानी I बराबर होता है, I बराबर फॉर्मूला होता है V divided by R। तो यहाँ पे हम दे सक, देख सकते हैं करंट अप्लाइड वोल्टेज पे भी डिपेंड कर रही है और रेजिस्टेंस पे भी डिपेंड कर रही है।
प्रत्यावर्तित्र में इनमें से एक नहीं होता है। प्रत्यावर्तित्र का मतलब है यहाँ पे अल्टरनेटर, अल्टरनेटर के अंदर कम्यूटेटर यूज नहीं किया जाता। चौंतीसवां क्वेश्चन, ये क्वेश्चन गलत है क्योंकि सभी करंट्स नोड से बाहर जा रही है, कोई भी करंट अंदर की तरफ नहीं है। यहाँ पे ज्यावक्रीय 80 वोल्ट चरमांतर संकेत का आरएमएस मूल्य पूछा है। The RMS value of sinusoidal 80 volt peak to peak signal is, यहाँ पे 80 volt peak to peak value है, पीक टू पीक वैल्यू है, तो इसकी पीक वैल्यू हो जाएगी 40 वोल्ट। और इसमें आरएमएस वैल्यू पूछी है तो आरएमएस वैल्यू का जो फॉर्मूला होगा ये होगा 40 डिवाइडेड बाई अंडर रूट टू, या फिर हम कर सकते हैं 40 डिवाइडेड बाई 0.707। सेवन जीरो सेवन को आप काट ले, सही आंसर होगा 40 डिवाइडेड बाई अंडर रूट टू। कौन से डीसी जनित्र को स्थिर वोल्टता जनित्र कहा जाता है? सही आंसर है डीसी शंट जनरेटर को। एक प्रेरण मोटर की गति भार बढ़ाने पर अधिक घटती है। इंडक्शन मोटर में यही सबसे बड़ी दिक्कत है कि अगर उसके ऊपर लोड इंक्रीज होता है तो इनकी जो स्पीड है वो डाउन हो जाती है। अधिकतम दक्षता के दौरान परिणामित्र में तांबे के नुकसान 1000 वाट है तो लोहे के नुकसान क्या होगा? दोस्तों ट्रांसफार्मर की मैक्सिमम एफिशिएंसी के लिए कॉपर लॉसेज और आयरन लॉसेज बराबर होते हैं, तो सही आंसर इसका 1000 वाट। प्रतिबाधा यूनिट ऑफ इंपीडेंस, सही आंसर है ओम। परिणामित्र का शून्य भार परीक्षण, शून्य भार परीक्षण की सहायता से ट्रांसफार्मर में चुंबकन धारा और नो लोड लॉसेज ज्ञात किए जाते हैं। निम्नलिखित में कौन सा चालक बल्बों में प्रयुक्त होता है? सही आंसर है tungsten. The electric power converted into heat when an alternating current flows through an ohmic resistance. सही आंसर है true power. Which among the following material use for making, making slipped ring? खंडित वलय बनाने के लिए तांबा यूज करते हैं।
A practical method to improve the lagging power factor of a fluorescent lamp is. परिपथ के अंदर एक कैपेसिटर समांतर क्रम में जोड़कर फ्लोरोसेंट लैंप के पावर फैक्टर को सही किया जाता है, बढ़ाया जाता है। निम्नलिखित में कौन सी एक कलीय मोटर बेहतर शक्ति गुणक के साथ काम करती है? और सही आंसर इसका कैपेसिटर रन मोटर। एक shaded pole single single phase motor में रिवॉल्विंग फील्ड किसकी सहायता से पैदा होता है? सही आंसर है इसका शेडिंग शेडिंग रिंग की सहायता से। The end lead of a coil one is connected to beginning of the coil placed at a distance of equal to one pole pitch is called. सही आंसर का इसका सिंपल वेव वाइंडिंग। भारत में उच्च वोल्टेज पारेषण अधिकतम खालिस्तान के द्वारा होता है। भारत में जो ट्रांसमिशन है वो मैक्सिमम ओवरहेड सिस्टम से किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, which of the following is not proper property of magnet. सही आंसर है इसका असमान ध्रुव एक दूसरे को प्रतिकर्षित और समान ध्रुव आकर्षित करते हैं। यह गलत है, सही गुणधर्म नहीं है, इसका उल्टा होगा। असमान ध्रुव एक दूसरे को आकर्षित करते हैं जबकि समान ध्रुव एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं। अगला क्वेश्चन है, the direction of rotation of a single phase induction motor can be reversed by. Single phase motor के घूमने की दिशा को स्टार्टिंग वाइंडिंग को उल्टा करके किया जा सकता है। टेस्ला किसकी इकाई होती है? सही आंसर है फ्लक्स डेंसिटी की। अगला क्वेश्चन है, 230 वोल्ट 50 हर्ट्ज आपूर्ति पर एक शुद्ध कैपेसिटर लोड जुड़ा हुआ है, उसका पावर फैक्टर क्या होगा? तो शुद्ध शुद्ध कैपेसिटिव लोड होने पर जो पावर फैक्टर है, जो करंट और वोल्टेज में एंगल है, उसका मान होगा 90 डिग्री। तो कोस 90 का मान होता है 0, तो यहाँ पे पावर फैक्टर का जो मान है ये हो गया है 0। आशा करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया हो आया होगा। ऐसे ही एक नए वीडियो के साथ में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।